मैं अन्लॉक के लेकर जो नहीं वेवस्ता हुई है क्या ओर निकले हैं किस तरह की वेवस्ता है रही है जी व्यापारी संगों का जिला प्रशासन से और क्रैसिस मैनेजमेंट ग्रूप के साथ बात हुई और उसमें अधिक शूट देने की सम्मन में आग्रह किया गया उसमन मे अधिक शूट बात हुई है और उसमें अभी फिलाल जो है वो और इवन पद्धती में मतलब दायां और वायां एक एक ही स्क्रीट में एक मार्केट में एक दिन दायां खलेगा दूसरे दिन वायां खलेगा इस तरह से 50% बाजार खुले जाने कंबन में सहमती बनीने लेकि सामाजिक दूरी का पालन किया जाना इसके लिए गोले बनाना और गोलों में उस वेवस्था को कायम रखना वो भी दुकानदार की दिनमेदारी रहेगी इसके अलावा सेनिटाइजेशन लगातार करते रहें ये भी सहमती बनी है इसके साथ ही समस्तर व्यापारियों को ये बैठने की वेवस्था हैं वो सब हटानी पड़ेंगे कि ग्रहाख आए अपना सामन लेके वापस चला जाए ये सुनिश्चित करना भी दाइत पर हैगा हम लोग बाजार खोल रहे हैं क्योंकि हम लोग एक बहतर स्थिती में पहुंच गये हैं लेकिन बाजार खोलने से सब की जिम्मदारी खनवा के सभी नागरिकों की है और इसलिए मैं अपील करती हूँ कि सभी नागरिक बहुत सहियम के साथ बाजार में आए और बिल्कुल जरूरी काम के लिए आए आगरह ये भी है कि परिवार सहीतना है बच्चों और बुजूर्गों को जो है वो बाज सभार को और हमारा जो जीवन का नियमित चरिया है उसको हम अच्छे से चला पाएंगे इसके लिए गंभीर अनुशासन की और आत्मसायम की ज़रूरत होगी तो वो सब आगरह रहेगा और ये अब से लागू होगा ये कल से लागू हो जाएगा इस पर स्ट्रीट वेंडर् कि वही और इवन में रहेगा और बैठने की वैवस्था बिलकूल नहीं रहेगे मतला हम लोग ये आगरह कर रहे हैं कि आपको जो भी सामान जरूरी है या जो भी चीज आप ले रहे हैं अब लेके सीधे घर जाएं बाजार में ना तो अनवाशक रूखेंगे ना अब ही तो हम लोग इश्वश की दया है कि हम लोग शूर्ने पर है और यही अनुशासन और आत्मसयम बनाए रखा और हम लोग कोविड नियमों का पालन करते रहें तो आगे भी उमीद है कि ऐसा ही रहे हैं थैंक्यू